बच्चों करे बच्चों।
पूजा पाठ भी एक अंधविश्वास से लोग कहते हैं आस्था है, आस्था का मतलब।
तो किसी तरीके का जादू दिखाना, किसी तरीके का कोई भी प्रोग्राम करना, इसकी अनुमति कहाँ से ली जाती है?
इसकी अनुपति अनु, अनुमति तो का मतलब विरोध किया गया, किसी धर्म विशेष का प्रचार किया गया, किस धर्म का विरोध किया गया, किस धर्म का प्रचार किया गया, ये थोड़ा कृपा बता दीजिए।
जी। धूप बत्ती हिंदू धर्म में भी जलाया जाता है, धूप बत्ती मुस्लिम धर्म में भी जलाया जाता है, इस बात से आप भली भांति परिचित है, ठीक है।
हाँ हाँ ठीक ठीक।
आस्था की बात की गई है, आस्था हर किसी को हर किसी में होती है। अल्लाह में भी मुझे आस्था है, मुझे राम में भी आस्था है, मुझे श्री कृष्ण में भी आस्था है, मुझे हर तरफ आस्था है। आप जो ये आस्था पर सवाल उठा रहे हैं, चोट कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा माहौल आज बन करके तैयार हो गया है, ये करने की क्या आवश्यकता थी, क्या जरूरत थी, मुझे ये बताइए।
कर्म करो तुम्हें फल फल अवश्य मिलेगा।
ये बात आप सीधी,
ये गीता में का गीता में भी गाना में सुनते हैं, कर्म कर्म किसी ने कर्म किए जा फल की इच्छा मत करियो इंसान।
आप तो अभी आप तो बोल रहे हैं कि अभी हम मानते ही नहीं है। आप तो अभी कह रहे थे कि हिंदू धर्म ये सब ये सब चीज को हम मानते ही नहीं है, कर्म पे।
कर्म कर्म के प्राथमिकता हर समय बोले हैं, वीडियो में भी आप सुन सकते हैं, देख सकते हैं जो कर्म की प्रधानता दी है हम। कर्म सबसे फिर
गीता की बात फिर कहां से आप ला रहे हैं बचने के लिए? एक वीडियो आपने देखा होगा, उस वीडियो में कुछ लोग बैठे हैं, पंडाल लगा है, sarkari school का आलम है, और वहां पर बच्चों को बताया जा रहा है कि ये जो ढोंग पाखंड है इसको मत किया करो, जो तुम लोग अगरबत्ती और धूपबत्ती सुबह सुबह लेके निकल जाते हो उसके जगह किताब पकड़ो, और हिंदू धर्म पे टिपा टिप्पणी किया जा रहा है। बाकी सर हमारे साथ है, उस वीडियो में आपका क्या रोल है?
उस जादूगर एक था, वो खेसराहा मिडिल स्कूल के पास एक कन्वेंट था, वो कार्यक्रम दिखाने के लिए वहाँ आए थे।
हम्म जी। जी।
कल उनसे पूर्व परिचित हल्का फुल्का हम थे, वो कल हमसे मोबाइल बात हुई, हाल समाचार जाने पूछे हमसे, तो बताए, तो वो कहे कहाँ हैं, तो वो बोले खेसराहा मिडिल स्कूल के पास है, हम कार्यक्रम के लिए आए थे कन्वेंट पर, वहीं पर हैं।
जी। जी।
तो कल ही आपको बहुत दिनों से मैं बुला रहा था, मेरे विद्यालय पर जादू का कार्यक्रम दिखावे, आपका स्वागत है।
प्राइवेट स्कूल चलाते हैं आप?
नहीं, ये हम नहीं चलाते प्राइवेट स्कूल।
तो हाँ, नहीं नहीं मतलब आप आपने उनसे रिक्वेस्ट किया ना कि मैं आप आके दिखाइए, किस स्कूल की चर्चा की आपने?
हाँ हाँ, ये मध्य विद्यालय माथी का।
आ, sarkari school की चर्चा की आपने।
जी जी हाँ
तो sarkari school में किसी तरीके का आपने अनुरोध किया था जैसे उनसे, तो किसी तरीके का जादू दिखाना, किसी तरीके का कोई भी प्रोग्राम करना, इसकी अनुमति कहाँ से ली जाती है?
हाँ। इसकी अनुपति अनु, अनुमति तो कहीं से नहीं ली जाते, शिक्षक अपना मन से अच्छा जो लगता है वो करवाते हैं, हल्का फुल्का कार्यक्रम चलवाते।
जी, तो मतलब पूरी जिम्मेदारी जो होती है वो शिक्षक के ऊपर ही होती है इस चीज़ की। इसमें इसमें बम ब्लास्ट भी हो जाए तो शिक्षक के ऊपर ही जिम्मेदारी आएगी, इसमें कुछ अच्छा बच्चे सीखेंगे उसकी भी जिम्मेदारी शिक्षक के ऊपर ही आएगी, क्योंकि अपने ऊपर आपने आपने आमंत्रित किया था, आपने अपने ऊपर जिम्मेदारी लेकर के बुलाई थी, तो जो भी जिम्मेदारी होगी वो तो शिक्षक के ऊपर ही आएगी ना।
हाँ हाँ जी
ये मेरा एक प्रश्न है आपसे।
हाँ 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 हाँ
हाँ ठीक है, अब आगे आगे बताइए आप।
पूछिए।
उसके बाद वो वीडियो सामने आता है जहां पर बच्चों को सिखाया जा रहा है कि ये क्या पूजा पाठ करते हो, ये ढोंग है, ऐसे रचा जाता है, ऐसे वैसे this that, Hindu धर्म को पूरी तरीके से नेस्तनाबूद करने की वहां पर कोशिश की जाती है, और इस बात से आप भी कहीं से नकार नहीं सकते हैं। तो वो बोलने की क्या जरूरत पड़ी, बच्चों को स्कूल में बैठा करके इस तरीके के उनके दिमाग में भरने की क्या जरूरत आ गई?
पहले वो दो लोग खड़े हैं, उनको नीचे भेज दीजिए।
क्यों नीचे भेजे? वो सुन रहे हैं ना, आपकी बातों को सुन रहे हैं, वो कुछ बोल नहीं, वो चुप है। मैंने उनसे गुजारिश की है कि आप चुप रहे। वो उनके
उनसे भी जो पूछना हो आप पूछ सकते हैं, पूछेंगे।
मैं मैं उनके ऊपर, मेरा अधिकार नहीं है उनके ऊपर सर, वो ग्रामीण है, आपके ग्रामीण है, मैं बाहर से आया हूँ।
लेकिन ग्रामीण है, ग्रामीण नीचे बैठे हुए हैं, धरना प्रदर्शन पर हैं, स्वागत है उनका, धरना प्रदर्शन कर सकते हैं।
हाँ आप बोलिए, मैं मैं कैसे बोल सकता हूँ, मैं तो बाहर का बाहर से।
मैं क्या बोलूँ, मैं क्या बोलूँ, मेरे ऊपर तो जो बाकी जो भी नहीं होना था वो भी अप्रिय घटना, अप्रिय घटना घटी
तो आप बताइए, आप मेरे क्या हुआ आपके साथ बताइए, बताइए क्या हुआ।
मेरे साथ। तो पहले कल ही कुछ कुछ हुआ था, लेकिन कुछ कुछ हुआ था, स्पष्ट नहीं हुआ था।
हम्म
कुमोद सिंह जो कामेश्वर सिंह के सुपुत्र हैं, वो कुछ कुछ अभद्र बात बोले, हल्का फुल्का बोले।
जी जी
उच्च विद्यालय में रहते हैं तो उतना चल सकता है, हल्का फुल्का बोले, टीका टिप्पणी किए, वो सब ठीक है।
हम्म
और कल मोबाइल राजकुमार सर जो इस स्कूल के शिक्षक हैं, वो हमसे पहले तो वो कुमोद सिंह हमसे मोबाइल कहे कि जो आप जो ये वीडियो तैयार किए हैं वो हम पर भेजिए, तो हम मोबाइल ही राजकुमार सर को दे दिए, कहे आप भेज दीजिए, इन पर आप भेज दीजिए।
जी हम्म ठीक है,
तो वो पता नहीं नहीं गया उस समय में, किसी कारण से नेट प्रॉब्लम जो भी कारण उनके उन पर नहीं गया, नहीं गया तो मोबाइल लेकर के वो चले गए।
ठीक है जी। अच्छा, आपके आपका मोबाइल लेके चलेगा
वो को, को हाँ मोबाइल लेकर के, चूँकि ये राजकुमार सर बोले मोबाइल हम खोजे जाने वक्त पाँच बजा जाने वक्त था, तो मोबाइल खोजे तो बोले जो कुमोद सिंह ले गए हैं, तो कल मोबाइल ला कर हमको दे दीजिए। तो तब तक ये भूपेंद्र सिंह बाहर में, गेट के बाहर भूपेंद्र सिंह का किराना दुकान है, वहाँ पर वो लोग थे, पाँच सात दस गो लड़का लगभग था।
जी, अच्छा।
पहली बार का कुमोद सिंह आए थे तो वो मतलब आग बबूला होकर के अनाप शनाप बोले।
जी जी
यहाँ जिस समय कार्यक्रम हो रहा था उसी समय बोले, अनाप शनाप कुछ कुछ बोले। तो मतलब उनको जो जादूगर थे उनको रिक्वेस्ट किए, आप बैठिए, बैठ कर के सुन सुनिए समझिए तब बोलिए।
जी
आप मैं मैं जो कह रहा हूँ उसको सुन सुनिए समझिए तब फिर बोलिए, आपका स्वागत है। लेकिन कितना भी कहने के बाद वो नहीं रुके, हम अनाप शनाप बोलते हुए आए और चले गए चले गए।
ठीक है
फिर कार्यक्रम के अंत हुआ, अंत हुआ तो वो आए दस गो लड़का को लेकर के, दस गो लड़का को लेकर आए, अनाप शनाप बकने लगे।
जी
उनको मेरे विषय में भी हल्का फुल्का बोला गया, उनको ज़्यादा बोला गया।
जी
ज़्यादा माहौल देखिए, थोड़ा गर्म माहौल है, वो लोग मतलब इनके प्रति ज़्यादा आक्रोशित है, तो ऐसे भी उनको जाना ही था, तो हम मोटरसाइकिल बैठाए और उनको मतलब जट्टा डी चौक टेम ऑटो पकड़ा दिए, उनको जाना था अलग, अपन चले गए।
जी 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 ठीक है
वो लौट करके आए, लौट करके आने के बाद जो है सो मतलब हम भी वो तिरपाल मंगाए थे, कोई पंडाल नहीं था, वो जादूगर बोले थे जो मुझको तबीयत कुछ गड़बड़ है, पारासीटामोल मंगवा मॉल मंगवा दीजिए। और हम
मतलब पूरा व्यवस्था जमाई की तरह आपने व्यवस्था उनके लिए की। मेरा बस यही सवाल है कि जो ये पूरा विवाद बढ़ा पड़ा है, पूरा आंगन जो प्रांगण है विद्यालय का जहां आज पढ़ाई होनी चाहिए थी, उस पूरे प्रांगण में गांव वाले आक्रोशित खड़े हैं आपके लिए, आपको आज आपके हाय हाय का नारा लगा रहे हैं और इसकी पूरी की पूरी जिम्मेदारी आपकी है। आप एक जादूगर को बुलाते, वो जादूगर था किसी और धर्म का प्रचारक था, ये बात पता नहीं है, वो यहाँ आता है, वो जादूगर देखने से लग भी नहीं रहा है, वो लग रहा है किसी विशेष धर्म का प्रचारक है, वो यहाँ आता है, विवादित बयान देता है, बच्चों के दिमाग में विवादित बयान भरता है, विवादित टिप्पणी भरता है, और इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? आज जो यहाँ पर विद्रोह हो रहा है इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? मैं एक शब्द में पूछना चाहूंगा आपसे, यहाँ जो विद्रोह फैल रहा है।
ये जितना भी हो रहा है बात कुमोद सिंह का की कृपा है।
जी
कुमोद सिंह ने सबको आक्रोशित कर उकसा कर उकसा कर
अच्छा, तो कुमोद सिंह ने ही कुमोद कुमोद सिंह ने ही उस वीडियो को बनाया होगा, कुमोद सिंह ने ही उस वीडियो को बन...
नहीं, वीडियो तो आ, मतलब विद्यार्थी बनाया था।
कुमोद सिंह उस वीडियो में ना बोल रहे होंगे कि पूजा पाठ नहीं करो, कुमोद सिंह बोल रहे होंगे या गांव के
पूजा पाठ नहीं करोगे तो कोई नहीं बोल रहा है।
बोला गया है ना कि भाई अगरबत्ती लेकर के कहाँ चल जाते हो, इस बात को नहीं मानता है विज्ञान। विज्ञान विज्ञान की बात को मैं बहुत अच्छी तरीके से समझता हूँ और मानता भी हूँ, लेकिन किसी भी धर्म अपने संविधान नहीं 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 पूरी पूरी उतनी कहानी जो कहानी जो आप कहानी जो आप सुनिए सुनिए आप सुनिए आप जो ये पूरी की पूरी रचना कर रहे हैं कि ऐसे ये ऐसे हो गया, आप अंबेडकर जी को मानते हैं और उनको पूरा देश मानता है, उन्होंने ही संविधान के अंदर एक पन्ने पर लिखा है कि हर धर्म को अपना अधिकार है, वो स्वतंत्र है, उसके ऊपर कोई टिपा टिप्पणी नहीं कर सकता है।
फिर फिर मेरी बात पूरा सुने नहीं, फिर बीच में नहीं नहीं फिर नहीं पूरी पूरी बात मेरे साथ क्या वारदात हुई उसको उसको आप संज्ञान में लीजिए, पूरी रचना करें जी। हाँ हाँ
फिर आपके विद्यालय में आपके संरक्षण में आकर के एक इंसान, एक विशेष धर्म का प्रचारक जिसे आप जादूगर बता रहे हैं, वो आकर के किसी भी धर्म के बारे में टिपा टिप्पणी कैसे कर देता है? कैसे वो कह सकता है कि अगरबत्ती धूप बत्ती लेकर के मत जाओ, किताब लेकर के जाओ, ऐसी आदत लगाओ, वैसी आदत लगाओ। ये तो कॉमन सी बात है, ये हर माता पिता जानते हैं, इसलिए उन्होंने अपने बच्चों को स्कूल में भेजा है। लेकिन क्या पूजा पाठ करना उन बच्चों को अगर आस्था है तो उनके लिए गलत है? क्या वो जुर्म कर रहे हैं? क्या वो गलत कर रहे हैं?
नहीं,
तो फिर ये बात कैसे यहां पर उठ गई कि भाई पूजा पाठ अगरबत्ती लेकर के चल देते, ये टिप्पणी करने का अधिकार कौन देता है आपको? क्या संविधान ये टिप्पणी करने का आपको अधिकार देता है?
आपने बताया ना कि किसी धर्म विशेष का मतलब विरोध किया गया, किसी धर्म विशेष का प्रचार किया गया, किस धर्म का विरोध किया गया, किस धर्म का प्रचार किया गया, ये थोड़ा कृपा बता दीजिए।
जी जी धूप बत्ती हिंदू धर्म में भी जलाया जाता है, धूप बत्ती मुस्लिम धर्म में भी जलाया जाता है, इस बात से आप भली भांति परिचित है, ठीक है।
हाँ हाँ ठीक ठीक।
आस्था की बात की गई है, आस्था हर किसी को हर किसी में होती है। अल्लाह में भी मुझे आस्था है, मुझे राम में भी आस्था है, मुझे श्री कृष्ण में भी आस्था है, मुझे हर तरफ आस्था है। आप जो ये आस्था पर सवाल उठा रहे हैं, चोट कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा माहौल आज बन करके तैयार हो गया है, ये करने की क्या आवश्यकता थी, क्या जरूरत थी, मुझे ये बताइए।
बच्चे को कर्म की शिक्षा दे रहे थे। जी हाँ,
अच्छा, तो कर्म की शिक्षा दे रहे हैं, भले ही वो किसी भी धर्म से आते हैं, उन्हें ठेस पहुंचा दे, उन्हें ठेस पहुंचा दे, उनके माता पिता को ठेस पहुंचा दे, उनके दिमाग में भर दे कि भाई तुम्हारा ये सब कुछ छोड़ दो, तुम भी हमारी तरह हमारी सोच का बन जाओ।
कोई मतलब नहीं।
बस यही करना चाहते थे।
कर्म की शिक्षा दे रहे थे बच्चे को, कर्म ही पूजा है, कर्म ही पूजा है, कर्म पर ज़्यादा विश्वास रखो, कर्म करो तुम्हें फल फल अवश्य मिलेगा।
आप ये बात आप सीधी,
ये गीता में का गीता में भी गाना में सुनते हैं, कर्म कर्म किसी ने कर्म किए जा फल की इच्छा मत करियो इंसान।
आप तो अभी आप तो बोल रहे हैं कि अभी हम मानते ही नहीं हैं। आप तो अभी कह रहे थे कि हिंदू धर्म ये सब ये सब चीज को हम मानते ही नहीं है, कर्म पे।
कर्म कर्म के प्राथमिकता हर समय बोले हैं, वीडियो में भी आप सुन सकते हैं, देख सकते हैं जो कर्म की प्रधानता दी है हम। कर्म सबसे फिर बचने के लिए नहीं।
गीता की बात फिर कहां से आप ला रहे हैं बचने के लिए? छोड़िए, आइए यहाँ देखिए, महोदय के पास जवाब नहीं है तो गोल मटोल जवाब दे रहे हैं। और जरा यहाँ आ जाइए, यहाँ जरा देखिए लोग कितने ज्यादा आक्रोशित हैं, लोग विद्रोह में हैं और चारों तरफ लोग इन्हें घेर करके खड़े हैं। इनके पास जवाब नहीं है देने के लिए। राजकीय मध्य विद्यालय महती है, प्रखंड उजियारपुर, जिला समस्तीपुर। सर अपने कमरे में बंद हुए नजर आ रहे हैं, जरा इधर आ जाइए। सर यहाँ पर इसी कमरे में है। सर के पास हिम्मत नहीं है कि वो जाकर के ग्रामीणों का सामना कर सके, क्योंकि सर को पता है कि वो उन्होंने कहीं ना कहीं गलत किया है। नीचे आ जाइए, आपको पूरा दृश्य दिखाते हैं। एक तरफ लोग लगे हुए हैं, बहुत सारे अधिकारीगण लगे हुए हैं कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था सुधर जाए, लेकिन देख लीजिए कि किसी विशेष धर्म से अपना विवाद निकालने के लिए, विशेष धर्म पे टिप्पणी करने के लिए जो महोदय हैं, शिक्षक महोदय हैं, वो किस हद तक चले जाते हैं। और ज़रा देख लीजिए, इधर आ जाइए, पूरा आपको क्षेत्र दिखा रहे हैं। पूरा क्षेत्र में गांव के लोग काफ़ी ज़्यादा आक्रोशित हैं, लेकिन महोदय का ये हिम्मत नहीं हो रहा है कि वो सामने आ जाए, क्योंकि उन्हें पता उन्होंने गलती की है। यहाँ देख लीजिए ना, तिरपाल वगैरह लगा करके बच्चों को शिक्षा दी जा रही थी और कहा जा रहा था कि ये आस्था वास्था क्या तुम मान रहे हो, धूप अगरबत्ती लेकर के क्या जा रहे हो। मैं मानता हूँ कर्म की शिक्षा देनी चाहिए, लेकिन किसी विशेष धर्म के ऊपर टिप्पा टिप्पणी करके इस तरीके से किसी धर्म को नीचा दिखाना किस हद तक सही है, ये तो बिहार की जनता ही बताएगी। बाकी क्या सोचते हैं, अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें।